गर्मियों में अक्सर क्या होता है कि सबसे ज़्यादा sun tan की मार हमारे हाथ पैरों को ही झेलना पड़ता है और उससे जो है हमारी बॉडी पर एकदम से बहुत ही ज़्यादा ब्लैकनेस और गंदगी नज़र आती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा जो कि सिर्फ एक मिनट में बनने वाला ब्लीच पैक शेयर करने वाली हूँ, जिसको सिर्फ आप हफ्ते में दो बार भी अपने हाथ पैरों पर या फिर जहाँ पर भी आपको sun tan हो गया है वहाँ पर लगाते हैं, रब करते हैं और सिर्फ 15 से 20 मिनट ही आपको लगेंगे, जिससे कि आपको इंस्टेंट रिजल्ट मिलते हैं और आपके शरीर की, आपके हाथ पैरों की मैल गंदगी एकदम से साफ हो जाती है, sun tan बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। और इसको यूज़ करने से आपके हाथ पैर जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और ब्राइट दिखते हैं, बहुत ही अच्छी सी चमक आ जाती है और सारा जो sun tan एक बार में ही उतर जाएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को देख लेते हैं। इस ब्लीच पैक को बनाने के लिए बहुत ही कम और इजी इंग्रेडिएंट्स जो कि आपकी किचन में अवेलेबल है उसका हम यूज़ करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर वीडियो अच्छी लगती है दोस्तों तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और भी ऐसी इजी और इफेक्टिव होम रेमेडीज के लिए। तो बात करते हैं आज के इस ब्लीच पैक की। इसके लिए आपको लेना है दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर। आपके पास कोई भी कॉफ़ी है आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें होता है कैफीन और कॉफ़ी की जो प्रॉपर्टीज होती है ना वो sun tan, जिद्दी से जिद्दी टैन को रिमूव करने का दम रखती है। और इसको एक्टिवेट करने के लिए इसमें हम डालेंगे हाफ लेमन जूस, जिसमें होता है ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज, विटामिन सी, रंग को निखारने की पावर होती है लेमन जूस में। तो आधा नींबू का रस आपने इसमें डाल देना है। दोनों ही चीजें कमाल की हैं जो कि sun tan को बहुत ही तेजी से साफ कर देते हैं। और इसमें डालना है आपने हाफ स्पून नमक। नमक डालना बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों, ताकि जितनी भी गंदगी है वो अच्छी तरह से साफ हो जाए। और हाथ पैरों में अक्सर रूखापन बहुत ज्यादा हो जाता है, उसके लिए आपने डालना है हाफ जो है कोकोनट ऑयल। इससे आपके हाथ पैरों को पूरा मॉइस्चर मिलेगा, ड्राइनेस बिल्कुल खत्म हो जाएगी। और इसको मिक्सिंग के लिए मैं डाल रही हूँ एक चम्मच कच्चा दूध। आप चाहें तो उबले हुए दूध का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन वो ठंडा होना चाहिए। तो अच्छी तरह से आपको सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। तो लीजिए, सिर्फ एक मिनट लगेगा और ये ब्लीच पैक बनकर रेडी हो जाएगा। आपके हाथ पैरों की सारी मैल गंदगी, जिद्दी से जिद्दी टैनिंग अगर आपके हाथ पैरों पर जमा हो गई है, अक्सर जो होता है कि पैरों पर स्लीपर्स के निशान आ जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा टैनिंग हो जाती है, उस पर आप इसको रब कीजिए। दो से तीन मिनट लगातार आपने पहले इसको रब करना है सर्कुलर मोशन में। इसके बाद सिर्फ 10 से 15 मिनट के लिए इसको ऐसे ही रहने दीजिए और अपना काम करने दीजिए। और इसके बाद आप हल्के गुनगुने पानी से इसको रगड़ कर साफ कर दीजिए। आप देखेंगे कि जितना भी sun tan था ना वो एक बार में ही रिमूव हो चुका है। स्लीपर्स के निशान हैं वो हट चुके हैं, हाथों पर धूप की वजह से बहुत ज़्यादा कालापन हो चुका था वो ख़त्म हो चुका है। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। होप सो रेमेडी आपको पसंद आई होगी। तो अगर अच्छी लगी है वीडियो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। Thank you.